Hello everyone, so welcome back to the world of JEE Chemistry. Myself Paaras Thakur and चलिए स्टार्ट करते हैं, कुछ नया सीखते हैं आज केमिस्ट्री के बारे में and let's do it with a smile. And do not forget to download the Unacademy learning app and use the code PT live. और बाकी एक और बड़ी प्यारी चीज़ आप लोगों के लिए बता देता हूँ मैं कि अभी सीबीएसई प्लस jee का कॉम्बो ऑफर जो चल रहा है, ठीक है, उसमें ह्यूज डिस्काउंट्स आपको मिल रहे हैं, तो यूज द कोड PT live, ठीक है, यहाँ पे दिया हुआ है। एंड फर्स्ट अक्टूबर से प्राइसेस बढ़ रहे हैं, तो अगर आपने अभी सब्सक्रिप्शन नहीं लिया and you are planning, don't delay it. First October से प्राइसेस बढ़ जाएंगे तो उससे पहले ले लीजिए, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट किया जाए आज की कहानी हमारी, that is about polarizability. The polarizability is very important topic जिसके बारे में जनरली बच्चे उतने अवेयर नहीं होते कि polarizability रियलिटी में क्या होता है। तो विल अंडरस्टैंड दिस टॉपिक के polarizability होता क्या है, how it affects the reaction mechanisms, क्योंकि आज जब आप organic chemistry में आगे जाएंगे, S N one S N two पढ़ेंगे, वहां पे polarizability का फंडा यूज किया जाएगा न्यूक्लियोफिलिसिटी के केसेस में, और भी कुछ जगह पे आपको मिलेगा जब कोवेलेंट बॉन्डिंग पढ़ते हैं वहां पर आपको polarizability का फंडा मिलता है, राइट। चलिए, तो काफी काम की चीज है, बट जनरली थोड़ा सा, अ, अनएक्सप्लोर्ड सी रह जाती है। देखिए, तो polarizability नाम से ही समझ आ रहा है, पोलराइज होने की एबिलिटी, पोलराइज होने की क्षमता, कौन कितनी जल्दी पोलराइज हो गया। जैसे हम बोलते हैं कि अरे यार ये बड़ा अच्छा लीडर है, ये क्या करता है, लोगों को पोलराइज कर देता है, मतलब अपने ओपिनियन से ना उनको पोलराइज कर देता है, अपनी बात मनवा लेता है। जैसे कि मान लीजिए दो सौ लोग एक भीड़ में आए हुए हैं, ठीक है, रैली में आए हुए हैं, और जो नेता है मंच पे वो ऐसे हैं कि अरे वाह क्या शानदार उन्होंने मतलब मेस्मराइज करने वाला भाषण दिया, लोगों को पोलराइज कर दिया, मतलब, मतलब एक तरफ उनकी जो थॉट प्रोसेस था उसको कन्विंस करके एक तरफ कर दिया कि हाँ यार ये सही है और ये गलत है, है ना। तो होता है ना पोलराइज कर दें, क्राउड को पोलराइज कर दिया। हम बोलते हैं कि हम, अ, रिलीजन के नाम पे लोगों को पोलराइज करते हैं, कुछ लोग, गलत होता है, यस राइट, समझे। तो पोलराइज, तो यहां पर पोलराइज कौन करता है, यहां कोई भाषण देने नहीं आता, यहां एक पॉजिटिव चार्ज होता है, वो पॉजिटिव चार्ज नेगेटिव चार्ज को, मतलब एक एनायन को पोलराइज करता है। तो देखिए, it's a very very important property of molecule that you must have studied during the Fajans rule. Chemical bonding में आपने पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा तो कोई बात नहीं, ठीक है, देख लेते हैं। Let's have a quick recap of this. Since electrons are charged particles, they respond to electric fields. ये बात तो बिल्कुल सही है, चार्ज पार्टिकल है भाई, तो इलेक्ट्रिक फील्ड आसपास होगी तो उनको कुछ महसूस तो होगा, कुछ फील गुड फैक्टर तो आएगा। तो in particular electron in molecules are mobile to varying degrees, मतलब इलेक्ट्रॉन्स आर नॉट फिक्स्ड कि बॉस ये मेरा घर है, ये मेरा ऑर्बिटल, मैं यहीं पे रहूंगा, नहीं, दे कैन मूव अराउंड, है ना, घूमते रहते हैं यहाँ पे। So their position can shift to different extent when any external electric field is nearby.
तो आसपास अगर कोई इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई कर दी जाए तो उसके वजह से कुछ अट्रैक्शन डेवलप होगा या हो सकता है कुछ रिपल्शन डेवलप हो, डिपेंड करता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड आप कैसी लगा रहे हैं। पॉजिटिव चार्ज को पड़ोस में रख रहे हैं, नेगेटिव चार्ज को पड़ोस में रख रहे हैं, तो जो भी होगा, कोई भी इलेक्ट्रिक फील्ड अगर आसपास मौजूद है तो उसकी वजह से इलेक्ट्रॉन्स अपनी पोजीशन को यहां वहां शिफ्ट करेंगे। तो ऑब्वियसली बात है, देखिए ये आपके पास एक था नॉर्मल न्यूट्रल एटम जिसके आस पड़ोस में कोई नहीं है, बेचारा एकदम तन्हा टाइप का है, ठीक है, लोनली टाइप का है ये, इसके आसपास यहाँ पे कोई नहीं है। तो यहाँ पे रेड कलर जो है that is the positive charge, blue है आपके पास that is electron cloud. Okay, तो this is a simple representation, right. क्या है न्यूट्रल मॉलिक्यूल का, सॉरी एटम का, या मॉलिक्यूल भी हो सकता है, सिंपल रिप्रेजेंटेशन है, सिमेट्रिकल है, न्यूक्लियस सेंटर में है पॉजिटिव चार्ज, उसके चारों तरफ इलेक्ट्रॉन क्लाउड है। ओके, तो इलेक्ट्रॉन क्लाउड यहाँ पे है, पॉजिटिव चार्ज बीच में है, फाइन, राइट, कोई एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है। अब हम क्या करते हैं, एक कैटायन को इसके आसपास रख देते हैं, पॉजिटिव चार्ज को।
I don't see any matching places.
देखिए हम कैटायन को रख रहे थे, ये जनाब यहाँ पे स्टार्ट हो गए। तो कैटायन को बच्चों इसके आसपास रखने से क्या हुआ, ये हमने कैटायन को उसके पड़ोस में रख दिया, कैटायन इलेक्ट्रॉन्स को अट्रैक्ट करेगा, तो इलेक्ट्रिक जो फील्ड वहां पे क्रिएट होगी वो इलेक्ट्रॉन्स को इधर खींच लेगी, तो सारे के सारे इलेक्ट्रॉन्स कैटायन की तरफ शिफ्ट कर जाएंगे, और कैटायन जो है वो न्यूक्लियस के पॉजिटिव चार्ज को रिपेल करेगा, तो न्यूक्लियस आपका दूर इस तरफ आपका शिफ्ट हो जाएगा। तो क्या हुआ, पोल्स बन गए ना, एक तरफ इलेक्ट्रॉन खिसक गए, एक तरफ न्यूक्लियस। तो पहले सब लोग मिल बांट के खुशी खुशी सिमेट्रिकल तरीके से रह रहे थे, अब क्या हो गया, इलेक्ट्रॉन अपना अलग हो गए, न्यूक्लियस वाला पार्ट अलग हो गया, तो दैट इज पोलराइज हो गया मामला यहाँ पे, राइट। तो ये आप देख सकते हैं कि इस तरफ पार्शियल नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, इस तरफ पार्शियल पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। तो ये पोल्स का डेवलप होना, दिस इज कॉल्ड पोलराइज या पोलराइजेशन। किसने किया? पॉजिटिव चार्ज ने। तो पॉजिटिव चार्ज के पास क्या हुआ, पॉजिटिव चार्ज के पास हुई पोलराइजिंग पावर, कि दूसरों को पोलराइज कर सकता हूं मैं, और नेगेटिव चार्ज के पास हुई पोलराइज होने की एबिलिटी, polarizability. तो polarizability किसके पास हुई? एनायन के पास। और पोलराइजिंग पावर किसके पास हुई? कैटायन के पास, क्योंकि उसने किया ना पोलराइज सामने वाले को, ठीक है। और जो हुआ पोलराइज वो कौन था? एनायन। तो एनायन के लिए डिफाइन करते हैं आप polarizability, मतलब एनायन भी हो सकता है, न्यूट्रल भी हो सकता है। आप बोलोगे सर यहां तो न्यूट्रल था वो, यस न्यूट्रल भी हो सकता है, एनायन भी हो सकता है, राइट। तो एक पोलराइज करने वाला और एक पोलराइज होने वाला, फाइन। तो ये पॉजिटिव पोल बन गया यहाँ पे, यहाँ पे आपका नेगेटिव पोल बन गया, ठीक है, ये आपका डाइपोल बन गया इस तरह से। तो electron density has shifted due to the presence of positive charge nearby, and this is called polarization, and that is the development of positive and negative poles. चलिए नेक्स्ट कहानी है, सो द पोलराइजेशन, ठीक है, दिस इज डिस्टॉर्शन, एक तरह से डिस्टॉर्शन नहीं, नहीं है, इलेक्ट्रो जो इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड है उसको आप डिस्टॉर्ट कर रहे हैं, थोड़ा इधर फैला रहे हैं, थोड़ा वहां फैला रहे हैं, है ना, तो उसको आप डिस्टॉर्ट ही तो कर रहे हैं बेसिकली, और क्या कर रहे हो, ठीक है। एक सेकेंड, मैं भी खुद को थोड़ा सा डिस्टॉर्ट कर लूं।
हाँ ऐसा रहेगा, है ना, ये बिल्कुल सही रहेगा थोड़ा सा, फाइन। देखिए तो पोलराइजेशन इज बेसिकली डिस्टॉर्शन और shifting of electron density due to the electric field nearby. अगर वो इलेक्ट्रिक फील्ड हटा दी जाए सर, अगर पॉजिटिव चार्ज को वहां से हटा दें तो क्या होगा, ये बेटा वापस से ऐसा ही बन जाएगा जैसा ये पहले था, ठीक है। तो उसके इन्फ्लुएंस के बिना ये पोलराइज नहीं हो पाएगा। In the previous example, the neutral atom got polarized by the cation, so cation has a polarizing power. Cation has a polarizing power, and the neutral atom था, that is the ability to get polarized, that is उसके पास है polarizability, ठीक है। चलिए ये चीज तो हमें समझ आ गई। अब पॉइंट आता है कि सर कौन जल्दी पोलराइज होता है, कौन जल्दी पोलराइज नहीं होता। अब देखो ये जो इसका इलेक्ट्रॉन क्लाउड है ये कितनी जल्दी दूसरे के बहकावे में आ जाएगा, दूसरे के इन्फ्लुएंस में आ जाएगा, जितना इसके ऊपर अपने न्यूक्लियस का होल्ड कम है। तो बेटा अगर एटम साइज में और बड़ा होगा तो आउटर इलेक्ट्रॉन्स बहुत दूर होंगे, न्यूक्लियस से जितना दूर होंगे उनके ऊपर न्यूक्लियस की अट्रैक्शन या न्यूक्लियस का होल्ड कम होता जाएगा, कम होता जाएगा तो क्या करेंगे वो, तो कोई आसपास वाला उनको बहका के फुसला के ले जा सकता है, पोलराइज कर सकता है। तो बड़े एटम में इलेक्ट्रॉन्स को, मतलब बड़े एटम को पोलराइज करना पॉसिबल है, आसान है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन क्लाउड जो आउटर मोस्ट है वो न्यूक्लियस से काफी दूर होता है, ठीक है, समझे। तो ये तो क्लियर हो गया। तो if the size of the atom or anion is big, then its outermost electron cloud is far away from the nucleus and loosely bound. So it has higher tendency to get polarized, that is higher polarizability. Okay, whereas in smaller atoms, छोटे एनायन होंगे या छोटे एटम्स होंगे, इलेक्ट्रॉन क्लाउड थोड़ा टाइटली पकड़ा रहता है, तो इसलिए उसको पोलराइज कर पाना मुश्किल होता है। और जब पोलराइज हो जाता है तो एक डाइपोल क्रिएट होता है, पॉजिटिव एंड नेगेटिव एंड है ना, मिलकर एक डाइपोल बनाते हैं, ठीक है। तो आप में, मतलब आप में तो नहीं, उस मॉलिक्यूल में, उस एटम में एक डाइपोल भी क्रिएट हो जाएगा। Now this polarization caused by external influence is temporary. क्यों? क्योंकि तब तक है जब तक आसपास वो पॉजिटिव आयन या जो भी पोलराइजिंग एजेंट था। द मोमेंट उसको आपने हटा दिया आस पड़ोस से, वापस से वो अपने पुरानी वाली शेप में, पुरानी वाली डिस्ट्रीब्यूशन में चला जाएगा। तो we define polarizability of a molecule as the magnitude of dipole. अब आप बोलोगे सर ये ज्यादा पोलराइजेबल है, ये कम पोलराइजेबल है, तो हमें इसी से पता लगेगा ना यार कि किसको कितना ज्यादा डिस्टॉर्ट हम कर सके। तो बच्चों, तो polarizability क्या है? Magnitude of dipole induced by one unit of field gradient, कि जो फील्ड उसके आसपास जनरेट हुई है पड़ोस में, ठीक है, one unit of field strength अगर हम रखें तो वो कितना ज्यादा डाइपोल क्रिएट कर पाएगा, तो कितना ज्यादा पोलराइज उसको कर पाएगा। तो ये किस पे डिपेंड करेगा? ऑब्वियसली बात है, bigger the size of atom और एनायन, हायर द polarizability. और जो करने वाला है वो जितना छोटा हो, छोटा कैटायन क्या होता है, उसमें पॉजिटिव चार्ज बहुत डेंस होता है, dense just like a black hole. Black hole में क्या होता है, मास को जितना स्मॉलर स्मॉलर वॉल्यूम में आप फिट करते जाओगे तो उसकी डेंसिटी बढ़ाओगे उतना उसका ग्रेविटेशनल पुल बढ़ जाता है ना।
ब्लैक होल बेसिकली क्या है? बहुत ज्यादा मास बहुत छोटी वॉल्यूम में कंसंट्रेटेड है, तो एनॉर्मसली हाई डेंसिटी है। सेम चीज, इसलिए उसका ग्रेविटेशन पुल बढ़ जाता है। यहां पर क्या है, कैटायन का भी एक पुल है, राइट। कैटायन जितना छोटा होगा पॉजिटिव चार्ज उतना डेंस होगा, जितना पॉजिटिव चार्ज डेंस होगा आसपास के इलेक्ट्रॉन क्लाउड को उतने स्ट्रांगली जोर से अपनी तरफ खींच पाएगा, तो पोलराइज करने की क्षमता उसमें बढ़ जाएगी। तो that is the polarising power उसकी बढ़ जाएगी। तो कैटायन छोटा होना चाहिए और एनायन जिसको पोलराइज करना है वो बड़ा होना चाहिए, राइट। तो देखिए एटॉमिक अगर polarizability की बात करें, कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, तो बेटा ये अक्रॉस द पीरियड साइज घटता है, तो कार्बन बड़ा है, बड़ा है तो जल्दी पोलराइज होगा, तो कार्बन की polarizability बेटर है। और जिसकी polarizability बेटर होती है, आप आगे आके देखेंगे जब न्यूक्लियोफिलिसिटी पढ़ेंगे कि अच्छे न्यूक्लियोफाइल होते हैं जो जल्दी से पोलराइज हो जाते हैं, तो इसलिए कार्बन वाला न्यूक्लियोफाइल कंपैरेटिवली, ये भी एक रीजन है कि कार्बन वाले न्यूक्लियोफाइल बेटर होते हैं। तो कार्बन की polarizability नाइट्रोजन से बेटर है, उसकी ऑक्सीजन से बेटर है, देन वो हाइड्रोजन से बेटर है, फ्लोरीन उससे भी कम है क्योंकि फ्लोरीन बहुत छोटा है और हीलियम और भी कम है, राइट। तो दीज आर द polarizability की वैल्यूज हैं सीआरसी हैंडबुक के अकॉर्डिंग, प्रॉपर डेटा है हमारे पास। Then iodine, bromine, chlorine, fluorine, ये तो ऑब्वियस सी बात है, आयोडीन सबसे बड़ा तो उसकी polarizability सबसे ज्यादा होगा, देखो काफी ज्यादा है। फ्लोरीन 0.55, ये 4.7 है, it is quite a difference. Phosphorus और सल्फर में फॉस्फोरस की ज्यादा सल्फर से, तो मतलब फॉस्फोरस वाले न्यूक्लियोफाइल सल्फर वाले से थोड़ा और भी बेटर होंगे, जैसे नाइट्रोजन वाले आ, किसके ऑक्सीजन से बेटर होते हैं, सेम चीज, समझे। तो कहां कहां यूज होगा ये? तो polarizability has profound consequences which you will encounter in induced dipole, क्योंकि उसकी वजह से डाइपोल इंड्यूस हुआ, nucleophilicity etcetera. Water is a very polar molecule, ठीक है। Methane is much more polarizable than water, this explains the difference between polarity and polarizability. Water एक पोलर मॉलिक्यूल है, मतलब मतलब उसमें ऑलरेडी डाइपोल मोमेंट है। क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस ऑलरेडी है, आपको कुछ करना नहीं पड़ा उसके लिए, आस पड़ोस में कोई बदलाव नहीं करना पड़ा आपको, ऑलरेडी उसमें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस था, पोलैरिटी थी, तो that is already a polar molecule. जबकि कहा गया methane is much more polarizable than water, कि मीथेन को पोलराइज करना हो और वाटर को पोलराइज करना हो, मीथेन में इनहेरेंट कोई पोलैरिटी नहीं है क्योंकि कोई बड़ा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस नहीं है। बट अगर ये पूछें कि हाँ इसको पोलराइज करना है तो क्या हम मीथेन को ज्यादा अच्छे से पोलराइज कर पाएंगे या वाटर को? मीथेन को। क्यों? क्योंकि मीथेन में कार्बन है और कार्बन की polarizability ऑक्सीजन से बेटर होती है। तो किसी में पोलैरिटी है या नहीं है, इसका polarizability से कोई रिलेशन नहीं है। वाटर ऑलरेडी पोलर था, बट polarizability उसकी मीथेन से कम निकली। मीथेन बेसिकली नॉन पोलर है, पर उसकी polarizability वाटर से ज्यादा है। तो किसी का पोलर होना या ना होना उसकी polarizability का कोई रिलेशन उसके साथ नहीं रहता, ठीक है। कार्बन आयोडीन बॉन्ड भैया काफी ज्यादा रिएक्टिव होते हैं कार्बन क्लोरीन बॉन्ड से, जब आप पढ़ेंगे reaction S N two E two का, तो एक तो उसका रीजन ये है कि कार्बन आयोडीन बॉन्ड लंबे होते हैं, लंबे होते हैं तो थोड़े वीक होते हैं, जल्दी टूटते हैं। दूसरा रीजन ये भी है कि कार्बन आयोडीन बॉन्ड पोलैरिटी तो कम है, क्योंकि कार्बन और आयोडीन के बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस कम है, पर आयोडीन पोलराइजेबल बहुत है, ठीक है। और समझे तो less polar but more polarizable. Carbon chlorine bond polar ज्यादा है पर पोलराइजेबल कम है। तो ये चीजें आप पढ़ेंगे आगे जाके, तो आपको polarizability का बेसिक आइडिया आपको चलो होना चाहिए। तो I hope this much part is clear, आपको इतना पार्ट समझ आ गया। समझ आ गया तो भैया बहुत अच्छी बात है, इसको अच्छे से आपको शेयर करना, लाइक करना, स्प्रेड करना। We have to grow this channel very very fast and don't forget to use the code PT live जब भी आप कोई भी, uh, सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करने के बारे में सोचें। Yes, Unacademy is a wonderful platform. Voice chat का फीचर आपको यहाँ पे मिलता है, जिसके थ्रू आप लाइव क्लास में चैट के थ्रू, वॉइस चैट के थ्रू अपना ओपिनियन के सर मुझे ये लग रहा है, ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए, वो सब कुछ बता सकते हैं, डिस्कस कर सकते हैं। मतलब सब कुछ टाइप करने की जरूरत नहीं है। डाउट सेशन, क्लास में डाउट पूछ सकते हैं, डाउट पोर्टल है, अपने डाउट्स अपलोड कर सकते हो, डेडिकेटेड टेस्ट सीरीज आपको मिलती है, ठीक है। इतने सारे एजुकेटर्स मिलते हैं, किसी की भी क्लास आप अटेंड कर सकते हो, सबकी क्लास भी आप अटेंड कर सकते हो, and you will be like amaze to see कि कितने अमेजिंग टीचर, कितने एक्सपीरियंस्ड ऑथर्स इस प्लेटफॉर्म पे आपको पढ़ा रहे हैं। तो you have the like opportunity of a life time कि आप यार एक से एक बढ़िया शानदार टीचर से पढ़ने का मौका आपके पास है। तो ये है ना कि गोल्ड माइन आपके सामने है भैया, अब आपके ऊपर आप कितना उसमें से गोल्ड निकाल पाओगे, ठीक है। सब कुछ आपके सामने, it's a beautiful ecosystem, right. तो डू यूटिलाइज दिस एंड, uh, अपने करियर के लिए, अपने फ्यूचर के लिए काम कीजिए अच्छे से, ठीक है। और इस चैनल को भी थोड़ा ग्रो करने में हेल्प कीजिए। चलिए, ऑल द वेरी बेस्ट। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक keep sharing and give me your input के सर नेक्स्ट टॉपिक क्या हम बनाएँ, क्या टॉपिक के ऊपर कमेंट्स में, ठीक है। Hello everyone, so I hope you like this session जो अभी हमने कवर किया। एंड अगर आप लोगों को ये सेशन अच्छा लगा देन प्लीज मेक श्योर कि आप लोगों को सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है एंड लाइक करना है, बिकॉज आप लोगों की सपोर्ट और प्यार की वजह से ही we are able to grow this. चलिए तो पहले बात करते हैं कि अगर आप लोगों को यूट्यूब का सेशन तो आई थिंक काफ़ी अच्छा लगा, बट अगर आप इससे भी नेक्स्ट लेवल की लर्निंग चाहते हैं, बहुत ही ऑर्गेनाइज और बहुत ही अमेजिंग एजुकेटर से अगर आप पढ़ना चाहते हैं, देन आई थिंक आपको डेफिनेटली अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करना चाहिए। बट सब्सक्रिप्शन में क्या है, 50 प्लस टॉप एजुकेटर्स जो कंट्री के हैं, कंट्री के टॉप एजुकेटर्स बच्चों यहाँ पर पढ़ा रहे हैं, इंडिया के टॉप ऑथर्स यहाँ पर पढ़ा रहे हैं। आप देख सकते हो कि जिन टीचर्स की बुक्स आप पढ़ते हैं, इतने समय से आप उनकी बुक्स पढ़ते आए हैं, उनके बारे में सुनते आए हैं, they are finally teaching on the Unacademy platform. तो कोटा के फाइनेस्ट टीचर्स यहाँ पर हैं। अब आती है बात डाउट क्लियरिंग सेशंस की। तो बेटा डाउट सबसे बड़ी एक समस्या बच्चों के साथ रहती है कि सर डाउट्स का हमारा निपटारा नहीं हो पाता, डाउट्स क्लैरिफिकेशन नहीं हमें मिलती है। तो अनअकैडमी पे बेस्ट चीज़ ये, every fourth lecture is a doubt clearing session. बच्चे अपने डाउट्स का ना फोटो क्लिक करके उसको अपलोड कर लेते हैं, आपको टाइप नहीं करना है, आपको फोटो क्लिक करके डाउट का वो अपलोड कर देना and it will be discussed in the class. और मान लीजिए अगर कभी क्लास में बहुत सारे डाउट्स हो गए, आपका डाउट्स, uh, मे बी, या आपको लगा कि नहीं यार क्लास में नहीं, मुझे तो चौथी क्लास तक का वेट नहीं करना है, मुझे अभी चाहिए इसका सोल्यूशन, जल्दी चाहिए, तो डाउट क्लियरिंग पोर्टल भी है, वहाँ पर आप अपना डाउट अपलोड कर सकते हैं एंड जो हमारे एक्सपर्ट्स की टीम है वो आपको डाउट सॉल्व करके आपको सोल्यूशन भेज देगी। तो इट इज़ दैट्स अमेजिंग। अब बात आती है कि अनअकैडमी प्लस अगर आप इतना अच्छा है तो ज्वाइन करना कैसे है। देखिए ज्वाइन करने से पहले बहुत सारी और भी चीज़ें हैं जो आप ट्राई आउट कर सकते हैं कि क्या सर हम ट्राई कर सकते हैं इसको। यस, देखिए अब आ-, आपको अनअकैडमी का फ्री प्लान एक्टिवेट करना होता है। बहुत सारे फ्री रिसोर्सेज हैं, जैसे आप मेरी प्रोफाइल पे जाएंगे, अनअकैडमी लर्निंग ऐप इंस्टॉल कर लीजिए, ठीक है, प्ले स्टोर पे जाइए, प्ले स्टोर पे जाके अनअकैडमी लर्निंग ऐप इंस्टॉल कर लीजिए, इंडिया का टॉप ट्रेंडिंग ऐप है एजुकेशन में। और इंस्टॉल करने के बाद उसमें बहुत सारे फ्री रिसोर्सेज भी होंगे, मतलब स्पेशल क्लासेस। स्पेशल क्लासेस वो फ्री क्लासेस हैं जो अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे चलती हैं और आप उनको फ्री में अटेंड कर सकते हो और उससे आपको एक फील आता है, एक एक्सपीरियंस होता है कि इस तरह से हमारी क्लासेस लगेंगी अगर हम सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करते हैं। और उन फ्री क्लासेस को में भी एंटर करने के लिए आपको पीटी कैम कोड, पीटी कैम कोड आपको लगाना पड़ेगा, तो पीटी कैम कोड बाल को लगा लेना है वहां पे, ठीक है। तो उससे आपको फ्री पैकेज जो है वो आपका ओपन हो जाएगा, स्पेशल क्लासेस आप अटेंड कर सकते हैं, जो फ्री में टेस्ट सीरीज आपको मिलती है अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे, तो बहुत सारा फ्री कंटेंट भी है, ठीक है। तो वो सारा आपको अनलॉक करना है पीटी कैम कोड लगा के। तो अपने दोस्तों को भी बता देना, उनके साथ भी शेयर कर देना इस इंफॉर्मेशन को। एंड वंस यू डिसाइड कि हाँ यार हमें सब्सक्रिप्शन लेना है, तो जस्ट आपने ऐप ओपन किया, वहां पे, अ, जब आप अपनी प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे तो वहां पे प्लस लिखा आएगा, आप प्लस पे क्लिक करते हैं, प्लस पे क्लिक करते ही आपको चूज करना अपना गोल कि आप आईआईटी की सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं, आप नीट की सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं, किस सब्सक्रिप्शन को आप ज्वाइन करना चाहेंगे, ठीक है। देन आप क्लिक करेंगे गेट सब्सक्रिप्शन, गेट सब्सक्रिप्शन में आपके पास ऑप्शन आता है कि आप प्लस सब्सक्रिप्शन ले सकते हो और आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हो। अब आपको पहले बताता हूं, प्लस सब्सक्रिप्शन इज लाइक जो मैंने आपको बेनिफिट्स बताए, टॉप एजुकेटर्स हैं, सबकी क्लास आप अटेंड कर सकते हो, टेस्ट सीरीज आपको मिल रही है, डाउट क्लैरिफिकेशन सेशंस आपको मिल रहे हैं, डीपीपीज आपको मिल रही हैं, नोट्स आप डाउनलोड कर पा रहे हो, पुराने लेक्चर्स आप सारे सारे रिकॉर्डेड देख सकते हो, ये सारे बेनिफिट्स आपको प्लस सब्सक्रिप्शन में हैं। तो फिर आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन क्या है? Iconic subscription is like the next step, क्योंकि बहुत सारे बच्चे चाहते हैं कि सर हमें कोई मेंटरशिप दे, ऐसा भी हमें चाहिए, है ना, कोई हमें गाइड करे थ्रू आउट, ठीक है, पुश करता रहे, देखे कि यार ये कहाँ गलत कर रहे हैं, ठीक है, इसको यहाँ पर ये चीज़ नहीं करनी चाहिए थी, इस चीज़ को ऐसे इंप्रूव करो, ठीक है, इस सब्जेक्ट को ऐसे स्ट्रॉन्ग करो, पेपर को ऐसे अटेम्प्ट करो, नेगेटिव नहीं हो जाओ, ठीक है, आपको हमेशा पॉजिटिव रखे, मोटिवेटेड रखे, एक आपका ऐसे मेंटर हो जिसके साथ अपने आप अपनी सारी प्रॉब्लम, अपनी समस्याएं शेयर कर सको और आपको एक सही सॉल्यूशन मिले आपके अकॉर्डिंग। ये ना हो कि एक रैंडम सा जनरल सा ज्ञान आपको दे दिया, ठीक है, आपकी समस्याओं का आपके अकॉर्डिंग क्या सॉल्यूशन बेस्ट होगा वो आपको मिलेगा। तो आपको एक पर्सनल मेंटर मिलता है आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में। To join iconic subscription as well, तो जब आप क्लिक करेंगे ज्वाइन, ठीक है, मतलब गेट सब्सक्रिप्शन पे, तो गेट आइकॉनिक और गेट प्लस, तो वहां पे आपके पास ऑप्शन आ जाएगा कि आप वन मंथ से लेके दो साल तक का आइकॉनिक सॉरी प्लस सब्सक्रिप्शन आप ले सकते हैं, एक महीने से लेके दो साल तक का, ठीक है। तो टू ईयर का सब्सक्रिप्शन आपका फिफ्टी सिक्स थाउजेंड का है and after using the P T chem code आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। तो आप चेकआउट पे पी टी कैम कोड लगा लीजिए। और अगर आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन की बात करते हैं तो उसमें one sorry six month, one year और टू ईयर तक का सब्सक्रिप्शन आप ले सकते हैं, ठीक है। Six month, one year and two year. Two year का अगर आप प्लान कर रहे हैं डायरेक्टली एक लाख का है, उसमें आपको ten percent discount P T chem code लगा के मिल जाएगा। तो मतलब कोई भी सब्सक्रिप्शन आपको लेना है, you can use the code P T chem. तो अगर आप लोग प्लान कर रहे हैं अभी ज्वाइन करने का तो जल्दी से जल्दी कर लीजिए। कई बार बच्चे पूछते हैं sir what is the right time to join plus, sir आज ले लूँ, सर अगले महीने लूँ। जितना आप डिले करोगे आपकी प्रिपरेशन डिले हो रही है, नथिंग एल्स। आप आज लीजिए, अगले हफ्ते लीजिए, एक महीने के बाद लीजिए, एक साल के बाद लीजिए, आपकी अपनी प्रिपरेशन डिले हो रही है, nothing else. And do share this information with all your friends, juniors, and उनको बताइए कि बॉस सब्सक्राइब कर लो हेलो केमिस्ट्री यूट्यूब चैनल को एंड लाइक कर देना है, शेयर कर देना सबके साथ, ठीक है। चलिए, see you in the next session and I hope आप लोगों को आज का सेशन अच्छा लगा। नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे और be regular in the classes, that is very very important. Fine, चलिए, thank you, have a nice day, bye.